दुनिया जैसे जैसे आगे बढ़ रही है, युद्ध का तरीका बदल रहा है। अब भारी भरकम टैंक और जंबो फाइटर जेट्स का नहीं, छोटे मगर विस्फोटक हथियारों का जमाना है। Unmanned combat air vehicle UCAV यानी लड़ाकू ड्रोन ऐसा ही एक हथियार है। भारत के पास जल्द ही घातक जैसा स्टील्थ ड्रोन होगा। भारतीय वायुसेना आईएएफ के लिए defence research and development organisation DRDO इसे डेवलप कर रहा है। डीआरडीओ घातक ड्रोन में मिसाइल, बम व अन्य गाइडेड हथियार रखने की जगह होगी। इसमें टर्बोफैन इंजन लगा है जो इसे तीस हजार फीट की ऊंचाई तक ले जा सकता है। घातक यूसीएवी का टेक्नोलॉजी डिमॉन्स्ट्रेटर स्विफ्ट यूएवी काफ़ी कुछ अमेरिकी बी दो स्टील्थ बॉम्बर से मिलता जुलता है। इसका वजन करीब एक टन है। भारत में ड्रोन कार्यक्रम की शुरुआत 2009 से हुई। तब औरा यानी autonomous unmanned research aircraft programme शुरू किया गया। प्रोजेक्ट घातक उसी से निकला है। इसका मकसद लड़ाई में इस्तेमाल होने वाले ड्रोन तैयार करना है। घातक ड्रोन फ्लाइंग विंग डिजाइन पर आधारित है, यानी यह एयरक्राफ्ट अपने साथ ज़्यादा ईंधन और हथियार ले जा सकता है। घातक ड्रोन तेज रफ्तार में अच्छा खासा पेलोड कैरी कर सकता है। यह अपने टारगेट को ऑटोमेटिकली निशाना बना सकता है। इसमें इलेक्ट्रो ऑप्टिकल सेंसर्स और ऐसा रडार लगा है। ये देखने में चमगादड़ जैसा लगता है। घातक के स्केल्ड डाउन टेस्टबेड की पहली फ्लाइट पिछले साल जुलाई में हुई थी। इसका फुल स्केल प्रोटोटाइप 2025 तक तैयार हो सकता है। ड्रोन कार्यक्रम के तहत भारत रुस्तम दो नाम का एक यूएवी पहले से ही बना रहा है। रुस्तम दो को लगातार 18 घंटे तक उड़ाया जा सकता है। ये तीस हजार फीट की ऊंचाई तक जा सकता है। डीआरडीओ ने जुलाई 2022 में Swift stealth wing flying testbed UAV का टेस्ट किया था। ये यूसीएवी के टेक्नोलॉजी डिमॉन्स्ट्रेटर के रूप में विकसित किया गया है। स्विफ्ट और अमेरिकी बी दो बॉम्बर एक जैसे नजर आते हैं। करीब एक टन वजनी स्विफ्ट में रूस में बना एक छोटा टर्बोफैन इंजन लगा है। भारत को ऐसे जेट पावर्ड ड्रोन से सुरक्षा पंक्ति को मजबूत बनाने में खासी मदद मिलेगी। ये मौजूदा ड्रोन से कहीं ज़्यादा तेज रफ्तार से उड़ते हैं और ज़्यादा हथियार ले जा सकते हैं। इनमें एडवांस्ड सेंसर्स लगे हैं। घातक जैसे यूसीएवी का इस्तेमाल एंटी एयरक्राफ्ट गन्स और जमीन से हवा में मार करने वाली मिसाइलों से घिरे दुश्मन के इलाके में हमले करने के लिए किया जा सकता है।